हेलो, Rajasthani Rekha ki rasoi में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं आपके साथ फिर से एक नई रेसिपी लेके आई हूँ। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना और आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन भी दबा देना ताकि जब भी कोई नई वीडियो आए तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। तो चलिए शुरू करते हैं।
आज हम झटपट बनने वाली aalu matar ki sabji कुकर में बनाएंगे और ये सब्ज़ी खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है। इसमें हमें आलू उबालने की भी ज़रूरत नहीं होती है। सबसे पहले हम थोड़ा सा तेल ले लेंगे। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा हम इसमें जीरा डाल देंगे। जीरा देखिए अच्छे से चटक गया है। अब मैंने इसमें दो बारीक चॉप किए हुए प्याज डाले हैं। प्याज को हमें अच्छे से भूनना है। अगर आप प्याज का पेस्ट बना के डालेंगे तो इसमें तेल बहुत ज़्यादा लगेगा। प्याज को मैं अच्छा कलर चेंज होने तक भूनना है। ये देखिए प्याज हल्का सा भुन गया। अब हम इसमें थोड़ा सा लहसुन डाल देंगे। लहसुन को भी मैंने बारीक चॉप करके डाला है। लहसुन और प्याज को हमें अच्छे से भूनना है। इस सब्ज़ी में मैंने बहुत कम तेल यूज़ किया। अगर आपको ज़्यादा तेल वाली सब्ज़ी पसंद है तो आप तेल की क्वांटिटी थोड़ी बढ़ा सकते हैं। आधा चम्मच हम इसमें सौंफ ऐड करेंगे। सौंफ हमें पहले ऐड नहीं करनी है, बाद में ऐड करेंगे। और ये देखिए प्याज और लहसुन हमारे अच्छे से भुन चुके हैं। अब हम इसमें दो हरी मिर्च ऐड करेंगे। मैंने हरी मिर्च को पूरा साबुती डाला, आप चाहे तो काट के भी डाल सकते हैं। अब हम इसमें आलू डालेंगे। मैंने चार मीडियम साइज़ के आलू को बड़े-बड़े टुकड़ों में काट के तैयार कर लिया है और साथ में हम मटर डाल देंगे। अगर आप फ्रोज़न मटर यूज़ कर रहे हैं तो आप मटर बाद में डालिए और फ्रेश मटर यूज़ कर रहे हैं तो अभी डाल दीजिए। साथ में हम मसाले डाल देंगे। एक चम्मच मैंने इसमें कश्मीरी लाल मिर्च ऐड किए, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच हम इसमें बेसन ऐड करेंगे। बेसन हमें इसमें ज़रूर ऐड करना है और इससे सब्ज़ी का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दो से तीन मिनट के लिए सभी चीज़ों को भून लेंगे। गैस की फ्लेम हमें मीडियम रखनी है। और ये देखिए हमारे आलू और मटर अच्छे से भुन चुके हैं। अब हम इसमें टमाटर की प्यूरी ऐड करेंगे। मैंने चार मीडियम साइज़ के टमाटर लिए, इसकी प्यूरी बना के तैयार कर लिए। अब हम इसमें टमाटर की प्यूरी ऐड कर देंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसमें नमक ऐड करेंगे। मैंने इसमें आधे चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा नमक यूज़ किया है। आप नमक अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। टमाटर के साथ नमक डालने से सब्ज़ी हमारी जल्दी पकती है। और ये देखिए सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। अब हम इसे एक प्लेट से ढक देंगे। हमें प्लेट से ही ढकना है, कुकर का ढक्कन नहीं लगाना है। और चार से पाँच मिनट के लिए आलू और मटर को अच्छे से पका लेना है। उसके बाद हम इसमें एक गिलास पानी ऐड करेंगे।
अगर आपको सूखी सब्ज़ी पसंद है तो आप इसमें चौथाई ग्लास ही पानी डालिए, उससे ये सब्ज़ी बनके तैयार हो जाएगी। कुकर का ढक्कन लगा देंगे और दो से तीन सीटी आने तक सब्ज़ी को पका लेंगे। और ये देखिए हमारी aalu matar ki sabji तैयार है। आलू हम चेक कर लेते हैं कि अच्छे से गले या नहीं। और ये देखिए चम्मच से प्रेस कर रहे हैं तो ये अच्छे से मैश हो रहे हैं। हमारी सब्ज़ी तैयार है। अब हम इसमें बाकी के मसाले ऐड कर देते हैं। आप कमेंट करके बताना कि आपको ये सब्ज़ी कैसी लगी। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक करना और शेयर करना। और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अब हम इसमें एक चम्मच अमचूर पाउडर ऐड करेंगे और आधा चम्मच गरम मसाला। आलू की सब्ज़ी जब भी बनाए उसमें अमचूर पाउडर ज़रूर ऐड कीजिए, इससे हमारे आलू बिल्कुल भी फीके नहीं लगेंगे। और ये देखिए हमारी सब्ज़ी तैयार है। अब हम इसमें एक लास्ट में तड़का लगा देते हैं। मैंने तेल गरम कर लिया, उसमें थोड़ा सा हींग डालेंगे और इसमें डाल देंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ऊपर से कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। ये हमारी झटपट बनने वाली aalu matar ki sabji तैयार है। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। अब हम सब्ज़ी को सर्व कर लेते हैं। आप कोई और रेसिपी देखना चाहते हैं तो आप कमेंट करके बताइए, मैं आपके साथ वो रेसिपी ज़रूर शेयर करूँगी। और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको हर रोज़ एक नई रेसिपी देखने को मिले। मिलते हैं फिर से एक नई रेसिपी के साथ।